पिल में आप मिलेंगे ऐसे कलाकार से ऐसे डांसर से जो संगीत का सवधागर है नाम राजीव हरियोम भाटिया जिसे हम खेलाडी कुमार के नाम से जानते हैं और ये हैं फिल्म इंडस्टरी के सूपरस्टार अक्षे कुमार बही वैसे तो लोग हमें संगीत का जानते हैं नाम है राजा इन्होंने अपने दिया खुद ही कहा है ना हम मामीताब ना हम दिलिप कुमार ना ही किसी हीरो के बच्चे हम हैं सीधे साधे अक्षे फिल्म इंडस्टरी के बहार से आया ये लड़का सूपरस्टार बना जन्म नौ सितंबर सन उननिस सो सरसट अक्षे कुमार का जन्म अमरित सर में हुआ था और परिवरिश होई पुरानी दिल्ली यानि की दिल्ली छे में इनके पिता हरियों भाटिया और मा अरुना भाटिया पिता हरियों भाटिया एक मिलिटरी आफिसर रहे अक्षे कुमार बच्पन से ही स्टेज पर एक पफॉर्मर की तरह जाने जाते थे खासतोर पे डांस में दिल्ली के चान्नी चौक एलाके में रहते थे और उसके बाद ये मुंबई आ गए जहां पर ये कोली वाड़ा एलाके में रहने लगे कामियाबी की उन बुलंदियों को छो सको जिसका सबना पापा और आपकी आँखों ने देखा था मुंबई के डॉन बॉस को स्कूल से इनकी पढ़ाई लिखाई होई और मुंबई के ही गुरु नानक हालसा कॉलेज से हाईर एजूकेशन की वो और बात है कि एक साल के बाद ही ये पढ़ाई छोड़ बैंककॉक चले गए मार्शल आर्ट सीखने के लिए अक्षे कुमार की एक बेहन भी है जिनका नाम है अलका भाटिया जब अक्षे 14-15 साल के थे तब इनके वालित ने इंसे एक बार सवाल पूछा कि तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो और तब अक्षे कुमार ने कहा था कि मैं एक्टर बनना चाहता हूं हिंदुस्तान में ही इन्होंने ताइक वॉंडो में ब्लैक बेल्ट हासिल की बैंककॉफ में मार्शिल आर्ट्स की पढ़ाई की जहां पे यह बदोर शेफ और वेटर काम किया करते थे मुंबई वापस आजाने के बाद अक्षे कुमार ने मार्शिल आर्ट्स सिखाना शुरू किया और अभी भी एक्टिंग के मन्जिल काफी दूर थी कोई रहा नजर नहीं आ रही थी और तब सूरत चमका अक्षे कुमार जब मार्शिल आर्ट्स की क्लासस लिया करते थे तब इनके एक स्टूडिंट ने जो कि खुद एक फोटाग्रफर बनना चाहता था इनका नाम मॉडलिंग असाइंग्मेंट के लिए भेजा मॉडलिंग के पहले ही दो दिनों में अक्षे कुमार को लगा दो दिन में जो पैसा मैंने कमाया है वो तुम्हें पूरे महिने में नहीं कमा पाता इसलिए मॉडलिंग का ही रस्ता चुन लिया जाए बहुत सारी फिल्मों में ये बतार बैक्ग्राउंड डांसर भी काम कर रहे थे और एक दिन इन्होंने फ्लाइट मिस कर दी और किस्मत के हवाई जास पर ये सवार हो गए किस्सा यूं मशूर रहा कि अक्षे कुमार को बैंगलोर जाना था एक आट की शूटिंग के लिए पर ये फ्लाइट मिस कर बैठे ये बहुत दुखी थे और सोच रहे थे कि अब क्या होगा अच्छा हुआ कि इन्होंने फ्लाइट मिस की क्योंकि उसी शाम जबर्दस प्र नेत्री राखी और शाम ती प्रियांटी शाम जाता हुआ है